Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको बताएँगे कि मिथुन लगन वाले जातकों के लिए अक्टूबर 2024 का राशिफल कैसा रहेगा। ये फल आपके लगन पर आधारित है। मिथुन लगन वाले जातकों का कैरियर, पैसा, प्यार, स्वास्थ्य और विद्या उनकी कैसी रहेगी। मिथुन लगन वाले जातकों के लिए लगन के स्वामी बुध इस समय चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। बुध ग्रह 10 अक्टूबर 2024 तक आपके चतुर्थ भाव में ही रहेंगे और 10 अक्टूबर के बाद वो आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे। उनतीस अक्टूबर को बुध आपके षष्ठ भाव में चले जाएँगे। केतु पूरा महीना आपके चतुर्थ भाव में ही रहेंगे। सूर्य आपके इस समय चतुर्थ भाव में बुध और केतु के साथ गोचर कर रहे हैं। सत्रह अक्टूबर को सूर्य आपके पंचम भाव में चले जाएँगे। शुक्र इस समय आपके पंचम भाव में स्व राशि में गोचर कर रहे हैं और तेरह अक्टूबर को शुक्र आपके षष्ठ भाव में चले जाएँगे। मंगल इस समय आपके लगन में गोचर कर रहे हैं और 20 अक्टूबर के बाद मंगल भी आपके द्वितीय भाव में चले जाएँगे। शनि पूरा महीना आपके नवम भाव में गोचर करेंगे। राहु आपके दशम भाव में अक्टूबर के महीने में गोचर करेंगे और बृहस्पति इस समय आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। मंगल इस समय आपके लगन में गोचर कर रहे हैं। आपको अपनी वाणी पर कंट्रोल करना होगा, नहीं तो आपके मान सम्मान में कमी आएगी। कोई भी निर्णय जल्दबाजी में मत लें। 20 अक्टूबर के बाद मंगल जो आपके द्वितीय भाव में चले जाएँगे तो आपको अपने कुटुंब के साथ रिलेशन अच्छे बनाने चाहिए, आर्ग्यूमेंट से बचना चाहिए, क्योंकि मंगल यहाँ नीच के हो जाएँगे। किसी पर भी पैसे के मामले में अधिक भरोसा आपको नहीं करना चाहिए। बुध जो कि आपके लगन के स्वामी हैं, इस समय चतुर्थ भाव में उच्च अवस्था में गोचर कर रहे हैं। आपको सुख सुविधा के सभी साधन उपलब्ध होंगे। घर में भी अच्छा माहौल रहेगा। 10 अक्टूबर के बाद बुध आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे। शुक्र इस समय जो आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, आपका कोई ना कोई प्रेम संबंध भी बन सकता है। विद्यार्थियों के लिए भी 13 अक्टूबर तक का समय उत्तम है। 13 अक्टूबर के बाद शुक्र जब आपके षष्ठ भाव में चले जाएंगे तो आपको पढ़ाई में ज़्यादा एकाग्रता से और लगन से पढ़ाई करनी चाहिए। शनि इस समय आपके नवम भाव में वक्री अवस्था में गोचर कर रहे हैं और अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में इस समय है। आपके कामों में कुछ डिले होगा। कभी-कभी ऐसा लगेगा कि आपका, आपको भाग्य का साथ नहीं मिल रहा। धार्मिक यात्रा के योग बन रहे हैं। बृहस्पति जो कि आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, अगर आप काम के सिलसिले में फॉरेन यात्रा पर जाना चाहते हैं या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। खर्चों में आपके कुछ बढ़ोतरी होगी। आपको अपनी स्पाउस की हेल्थ का भी ध्यान रखना होगा। राहु इस समय आपके दशम भाव में गोचर कर रहे हैं। कैरियर के लिहाज से ये समय अच्छा ही रहेगा। कभी-कभी किसी किसी का स्थानांतरण भी हो सकता है। अगर आप अपनी जॉब से संतुष्ट नहीं हैं तो आप उसे भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.